प्रेंट्स अपी मोनिंग नमसकार आप सभी सातियों को आपके अपने व्टूब चैनल डक्टर फला हाई ये सेंटर में हमें कुमार पूना सवागत करते हैं प्रेंट्स हम विलकम करते हैं प्रेंट्स नाज का टॉपिक है काफी इंपोर्टेंट है आज हम बात करेंगे ये चरम डिम्योज के जाने बाले में तौन से लेकर 44 में वीडियो बना दिए हैं सब लेकर नंबर के लिधियो हो सकते हैं इसलिए सब़ी वीडियो जरूर देखिएगा करम से आपको सभी वीडियो उची के लिंक मिल जाएंगी जो सभी वीडियो आपके इंपरमेटिव हो सकते हैं इसलिए सभी वीडियो चरूँ देखिएगा फ्रेंट्स आज हम बात करें 45 नंबर का जो मेडिशनल प्रांट्स है उससे पहले हम आपको बताना चाहते हैं इस समय इसमें यह रेमिडियो में यूज किया जाने वाले मेडिशनल प्रांट्स पर लीज चल रही है यह निहीं का कुल मिला के 114 I so 14 में प्रांट्स को यूज किया गया है यह रमिडी बनाने के लिए इसमें एट ग्रूप और silectrica एड़ाइड पूप इस तरीके से एड़ाइड हो गया व अब दू होग्या बई घब इस तरीके से सिक्ष ऐलेक्तिक सिटीज है और कुल मिला के 38 रमडीज है एड ग्रूप को मिला के 32 रमडीज है और 6 एलेक्रिक सिटी यानि कि 38 हो गया फ्रेंट्स और आज इन्हीं रमडीज के कंबिनेशन से 22 रमडीज और बना दी गई है यानि बरतमान में आपको 60 रमडीज मिलेंगी यो निशी तोर पर सभी रमडीज बहुत ही इफेक्टिव हैं अब यहाँ पर हम आपको बताना चाहते हैं फ्रेंट्स कि यह ग्रूप कंबिनेशन रमडीज है जैसे कि 8 ग्रूप हो यहाँ बात करें C1 तो C1 में 5-6-8 इस तरीके से कुछ मेंडिशन प्रांट्स को मिला के रमडीज बनाई गई है यानि कोई भी रमडी किसी भी सिंगल मेंडिशन से नहीं बनी है यह अब यहाँ आप जैसे C2 की बात करें तो उसमें फिर कुछ दूसरे प्रांट आ गए हैं सिध्री में बात करें तो जो सीवन और सीटू में थे इनके साथ साथ कुछ हो गए हो गए होंगे कुछ डिलेट हो गए होंगे तो इस तरीके से आलाग अलाग रे मेडियेज बनाई गई हैं इनको कियाद करना संभाव नहीं है आप उसको बुक में पढ़ सकते हैं किस ग्रू लीजिए विलाइगन को आप कर लीजिए विडियो अच्छा लगा है दिसको लोगों तक जरूर पहुंचाएं एवर्नेस आये और निश्शित तोर पर किसी को किसी को प्रकार की समस्चिया है तिया थेरपी बहुत ही कारगर है और निच्छिए तरुगे से आप लोगों को जरूर पहुंचाईए जिससे लोगों में एवर्नेस है फ्रेंट्स तो आज हम बात करें 45 नंबर का जो मेडिशनल प्रांट्स है इसका नेम क्या है कामन नेम क्या है इसका कांसा पार्ट योज किया जाता है फ्रेंट्स इसके इंदर पाई जाने हम लिए जो रासानी खटक है और इसकी सपिलिण भी सुन देजे फ्रेंटस जीए अन ए एसटि ए ससी ओ पी ए आर आीय एक प्रकार का अफिह में इसका जो कामन नेम हैं फ्रेंट हो है dad's green weed are इसको bronze भी आप कह सकते है इसका जो part योज होता है वो freshness और ground part यानि कि above ground इसको अपन कह सकते है इनकी उपर वाला यानि कि नीचे काट लिया जाता है जो ground का underground है उसको छोण दिया जाता है यानि कि root का part छोण दिया जाता है वाल कि उपर का इसका संपूर पौधे को इस्तेमाल कर लिया जाता है EH remedy बनाने के लिए अब हम बात करेंगे फ्रेंट्स के सिंदर पाजाने वाल जो रासानी घटक है यानि कि chemical constructs है वो क्या क्या है फ्रेंट्स इस में से जो पहला है फ्रेंट्स वो है सैस्टिसाइन जेंटिन्स, जेंटियो पेक्ट्रिन्स, जेंटियो इलेन और इसके साथ सुगर और टैनिन नामागिस में से chemical properties पाई जाती है इससे जो EH group remedy बनाए जाती है फ्रेंट्स वो है WE यानि कि white electricity इससे त्यार की जाती है अब हम बात करेंगे इसके अंदर medicine benefits किस प्रकार से हमारे आपके लिए काम करते हैं तो यह जो remedy है यह especially इसका जो action हो है हमारे heart के उपर, यानि कि heart के उपर इसका बहुत अच्छा function है यानि कि cardiac later problems including float retention जिसको अपन इडिमा बोलते हैं यानि कि सरीर के अंदर जो पानी का जमा होना कई बार heart failure की बज़े से kidney failure की बज़े से या कि proper काम ना करने की बज़े से सरीर में excess water retention यानि कि जो toxins है वो proper नहीं निकल पाता और सरीर में पानी का जमा होना शुरू हो जाता है ऐसे condition के लिए ऐसे patient के लिए यह remedy बहुत ही effective remedy है इसके साथ साथ यह poor circulation के लिए poor palpitation के उपर इस remedy का बहुत अच्छा result रहा है shepocation के उपर यह बहुत अच्छा काम करती है आपको पताए है friends कि जिसका proper lungs काम नहीं करता heart काम नहीं करते है उस condition में patient को बहुत जाद तकलीफ होती है सांस लेने में वो मुख से सांस लेता तो भी उस सांस उसको proper पूर्ती नहीं कर पाता oxygen की पूर्ती नहीं हो पाती ऐसे condition को पंशा पोकेशन होते है यानि कि काफी जाद उसको तकलीफ होती है और उस condition के लिए भी एरेमेटी बहुत इफेक्टिव है यह improve करती है oxygen level के हमारे blood में, हमारे सरीर में oxygen level की है मातरा को बढ़ाती है friends इसके सांस इरेगुलर हार्ट वीड के उपर भी या रेमेटी बहुत इफेक्टिव है तब मुम्मीद करते है friends के वीडियो आप इफेक्टिव हो सकता अगर वीडियो अच्छा लगे तिसको लोगो तक ज़रू को चाहिएगा हमें लेगे निव वीडियो के साथ अगले रेमेटी के साथ तब तक के लिए नोती दीजिए नमस्कार